Hello everyone, welcome to learn and fun commerce. मैं हूं Ushank घई, आपका accounts educator. Cash flow statement, कई बच्चों को Cash Flow Statement आता तो है, लेकिन कहीं ना कहीं छोटी छोटी Important Adjustments, जहां टेढ़ी एडजस्टमेंट आती है वो फंस जाते हैं। ठीक है जी, तो आज हम इस पूरे चैप्टर में से सबसे ज्यादा यूज, सबसे ज्यादा एक्सपेक्टेड जो एडजस्टमेंट है, जो हमें लगता है कि पेपर में आएंगी आएंगी, फंसेंगी फंसेंगी और हम वहां ना फंस जाएं, तो उसके लिए ये लेक्चर बनाया बेटा आप लोगों के लिए। तो इस लेक्चर को पूरा एंड तक आप लोगों ने देखना है। एंड के अंदर जो एडजस्टमेंट आएगी वो पेपर में आनी ही आनी है। ये सिर्फ वीडियो बनाने के लिए नहीं बोल रहा हूं, लेकिन सीरियसली कह रहा हूं, वो एक ऐसी एडजस्टमेंट है जो आज तक हर एक पेपर में आई है और आपके पेपर में भी आएगी आएगी। तो थोड़ा ढंग से देखते हैं। अब सीधा इसका मतलब नहीं कि सीधा एंड में चले जाओ, ठीक है, तो पहले पूरा ढंग से देखो, बहुत मेहनत की है, छोटी से छोटी चीज़ों को चुन चुन के देख परख के, समझ रहे हो ना, तो वही वाली मैंने कहानी यहाँ पर कर दी, हर एक चीज़ को चुन चुन के आपके लिए लेकर आया हूँ। अब जैसे सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारा टू मार्क्स का आ सकता है वो ये है कि एक्टिविटी को बाइफर्केट करना। ये एडजस्टमेंट नहीं है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक्टिविटी को बाइफर्केट करना कि ये फाइनेंसिंग है या फाइनेंसिंग कंपनी के लिए ऑपरेटिंग है और ये नॉन फाइनेंसिंग कंपनी के लिए ऑपरेटिंग है या नहीं। तो ये थोड़ा सा आप लोग हम देख लेते हैं। फाइनेंसिंग कंपनी वो होती है जिनका काम ही बेटा शेयर बाजार में पैसा लगाना या लोगों को लोन देना, लोगों को ब्याज पे पैसा चढ़ाना, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो उनका काम ही फाइनेंस से रिलेटेड है। तो अगर हमें बाइफर्केट करना है operating activity for a financing company और फॉर अ नॉन फाइनेंसिंग, तो अगर मैं पहले एक फाइनेंसिंग कंपनी का हेड बना देता हूं, फाइनेंसिंग कंपनी, फाइनेंसिंग कंपनी के नीचे कौन से एग्जांपल आएंगे, और एक नॉन फाइनेंसिंग कंपनी। ठीक है जी, ये दो नंबर का क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है, इस टॉपिक से आ सकता है। ठीक है जी, तो purchase of share of stock exchange, तो ये फाइनेंसिंग के लिए तो ये ऑपरेटिंग है, लेकिन एक नॉन फाइनेंसिंग के लिए ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी कहलाएगा क्योंकि वो इन्वेस्टमेंट करेगा। डिविडेंड रिसीव्ड मिला, आपको डिविडेंड मिला, तो ये आपके लिए रोज का काम। भैया आप तो शेयर खरीद रहे हो, रोज ही शेयर खरीद के रोज ही शेयर बेच रहे हो, आपका तो काम ही है ना ये काम करना, पैसा लगाना मार्केट में। ठीक है जी, तो वो आपको जो डिविडेंड मिलेगा या ब्याज मिलेगा वो तो आपके लिए ऑपरेटिंग एक्टिविटी है। ठीक है जी, इसके लिए वो क्या है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है। Dividend paid on shares, dividend pay कर दिया आपने। अगर आप डिविडेंड दे रहे हो, अगर आप डिविडेंड दे रहे हो तो इस उससे फाइनेंसिंग और नॉन फाइनेंसिंग से कोई लेना देना नहीं, दोनों के लिए वो फाइनेंसिंग एक्टिविटी कहलाई जाएगी, ऑपरेटिंग एक्टिविटी कहलाई नहीं जाएगी। तो ये कहीं भी नहीं आएगा।
लोन गिवन, अगर आपने लोन दिया है लोगों को तो ये फाइनेंसिंग कंपनी के लिए क्या है बेटा हमारा? ऑपरेटिंग काम है। फाइनेंसिंग कंपनी के लिए कौन सा काम है बेटा हमारा? ऑपरेटिंग काम है, डिविडेंड लोगो, सॉरी लोन देना। तो लोन देना यानी डी ऑप्शन यहां पर आ गया, ठीक है जी। लोन टेकन, अगर आप लोन लेते हो तो लोन लेना भी फाइनेंसिंग कंपनी के लिए रोजमर्रा का काम है, ये आपको करना ही पड़ेगा। ऑपरेटिंग बताना है, ऑपरेटिंग, और अभी तक इन, इसके लिए या तो वो इन्वेस्टिंग आ रहा है या वो फाइनेंसिंग आ रहा है। इंटरेस्ट पेड ऑन बोरोइंग्स, ब्याज देना, इंटरेस्ट देना, वो भी हमारा फाइनेंसिंग एक्टिविटी होती है। तो पता है इसके में तो कुछ भी नहीं आया, तो इसके में तो कुछ आया ही नहीं। तो जहां नॉन फाइनेंसिंग कंपनी के लिए वो या तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है या वो फाइनेंसिंग एक्टिविटी है, तो वो फाइनेंसिंग एक्टिविटी, फाइनेंसिंग कंपनी के लिए वो एक ऑपरेटिंग एक्टिविटी बन जाती है, ठीक है जी, क्योंकि इसका काम ही यही है। तो थोड़ा सा ढंग से क्वेश्चन रीड करना है पेपर में कि वो कौन सी टाइप की फर्म के बारे में बात कर रहा है। क्लियर है बेटा? चलें आगे। अब यहां पर भी है, आपको बताना है कि ये कौन सी फाइनेंसिंग एक्टिविटी है। अब क्वेश्चन इज साइलेंट, तो आपको एक जब भी कोई भी जवाब देना है वो एक नॉन फाइनेंसिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से देना है। नॉन फाइनेंसिंग कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से आप बात करोगे, पॉइंट ऑफ व्यू। तो ये छोटी सी बात है, ये आपको पता होनी चाहिए। नॉन फाइनेंसिंग कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से आपने इसको मद्देनजर रखते हुए काम करना है। क्लियर है? अब जैसे रीपेमेंट ऑफ लोन टेकन, तो ये क्या है? फाइनेंसिंग है। Proceed from issue of shares, ये भी क्या है बेटा? फाइनेंसिंग है। और debenture subscribed by the company, तो ये इन्वेस्टिंग है, ये फाइनेंसिंग नहीं है, तो आपने डिबेंचर खरीदे हैं। रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर, ये भी फाइनेंसिंग है। इंटरेस्ट पेड फाइनेंसिंग है, डिविडेंड पेड फाइनेंसिंग है, इंक्रीज इन बैंक ओवरड्राफ्ट और कैश क्रेडिट, ये भी फाइनेंसिंग है। और इशू ऑफ बोनस शेयर, बेटा ये तो नो कैश ट्रांजैक्शन है। बोनस शेयर की बहुत इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट आज के लेक्चर में भी कराऊंगा, जो फुल फ्लेज क्वेश्चन में आई हुई है। तो इशू ऑफ बोनस शेयर तो कोई फ्लो ही नहीं है, वहां तो ना फाइनेंसिंग एक्टिविटी है, ना ऑपरेटिंग है, ना investing, it's a no flow of cash हो गया, मुफ्त में देते हो। क्लियर है बेटा? डन है। तो ये छोटा सा टू मार्क्स का आप कह सकते हो आ सकता है, तो थोड़ा ढंग से पढ़ने वाला चैप्टर ये टॉपिक है। इसके एक दो क्वेश्चन आपकी स्टार्टिंग की इलस्ट्रेशन और कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं टीएस गरेवाल के, उसको जरूर देख जाए, ठीक है जी। फिर हमारी जो सबसे ज्यादा दिक्कत देने वाली एडजस्टमेंट आती है वो आती है रिफंड ऑफ टैक्स। बच्चे परेशान है इससे कि सर रिफंड ऑफ टैक्स अगर क्वेश्चन में आ जाता है तो करना क्या है। रामबाण इलाज अभी बता देता हूं। रिफंड ऑफ टैक्स में आपको कुछ नहीं करना, दो काम करना है। It is deducted deducted from, ध्यान से, from both from both provision for tax, provision for tax paid and made, provision for tax paid और मेड दोनों से इसको क्या कर देना आपने, माइनस। ठीक है जी, हमने सुबह प्रोविजन फॉर टैक्स की एडजस्टमेंट ढंग से पढ़ी थी लाइव सेशन के अंदर। तो प्रोविजन फॉर टैक्स दो प्रकार के होते हैं, एक होता है पेड ड्यूरिंग द ईयर, एक होता है मेड ड्यूरिंग द ईयर. अगर पेड गिवन है तो वही पेड मेड है, अगर वो मेड गिवन है तो वही पेड मेड है, वो सब गिवन होता है, अकाउंट बना के हमने निकाल लिया। मतलब इन शॉर्ट आपके पास अगर पेड है और मेड है और रिफंड ऑफ टैक्स है तो वो पेड से भी माइनस कर लो और वो मेड से माइनस कर लो। जो पेड वाला after deducting refund of tax, जो पेड वाला है वो ऑपरेटिंग के लास्ट में जाकर माइनस हो जाता है, और जो मेड वाला है after deducting refund of tax वो कहां पर माइनस हो जाएगा, वो कहां पे प्लस हो जाएगा, आपके वर्किंग नोट में अप्रोप्रिएशन के समय। तो जो ये हमारा रिफंड ऑफ टैक्स है ये काफी क्रूशियल चीज है, तो इसको थोड़ा सा आप लोगों ने ढंग से देख लेना है। ठीक है जी, ट्रीटमेंट मैंने बता दिया। फिर एक चीज आती है, देखो प्रलय जब आती है, प्रलय आती है जब एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स होती हैं। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम का मतलब होता है अर्थक्वेक आ गया तो हमारी जेब से पैसा चला गया या सरकार ने हमारी मदद कर दी। ठीक है जी, जैसे साइक्लोन आ गया, सुनामी आ गई, समझ रहे हो, सुनामी, ठीक है जी। इसके बाद इसके बाद फायर लग जाती है या थेफ्ट हो जाता है, इंश्योरेंस क्लेम आ जाता है, समझ रहे हो, etcetera etcetera etcetera. These are extraordinary items a company can face in its uh, financial year, कोई भी फाइनेंशियल ईयर में। तो ऐसे साइक्लोन से आप कहीं और आया, आपने मदद कर दी, आपकी जेब से पैसा चला गया, आपने दान कर दिया, रिबेट दे दी, या आपकी जगह पर आ गया तो सरकार ने आपकी मदद कर दी या दूसरी कंपनीज ने आपकी मदद कर दी। तो इसमें पैसा का आना जाना तो लगेगा, समझ रहे हो। मतलब कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं हम लोग देखते हैं कि जब किसी दूसरे देश में या किसी दूसरे आ, क्या कह सकते हो आ, स्टेट में कोई प्रॉब्लम आती है तो हम वहाँ पर हेल्प करते हैं। हम हमने हमेशा से हेल्प की है, ठीक है जी, चाहे वो सुनामी का समय हो, चाहे वो साइक्लोन हो, चाहे वो अभी श्रीलंका के अंदर वो बैड डेट हो गया है, पैसे का क्राइसिस है, वहाँ पर हम लोग मदद करते हैं। हम लोगों ने देखा है अभी यूक्रेन के अंदर भी मदद चल रही है, मतलब कहीं ना कहीं हम लोग मदद करते हैं। और अगर हमारे साथ होता है तो दुनिया हमारी मदद करती है, तो पैसा आना जाना लगा रहता है। तो उसका ट्रीटमेंट क्या होगा, अकाउंट तो बनाने पड़ेंगे ना। उस चलो अभी नहीं बनाओगे, जब स्टेबल हो जाओगे तब तो अकाउंट बनाओगे। तो इसका ट्रीटमेंट क्या है मैं आपको बताता हूँ। सिंपल ट्रीटमेंट है Cash Flow Statement के अंदर। आपने इफ मनी रिसीव्ड, अगर पैसा आया, समझना, इफ मनी रिसीव्ड, अगर पैसा आया तो ऑपरेटिंग के वर्किंग नोट में, ऑपरेटिंग के वर्किंग नोट में माइनस कर देंगे एंड ऑपरेटिंग के लास्ट में लास्ट में हम इसे क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, ऐड कर देंगे, ठीक है जी। और अगर मनी आपने पे किया है, अगर मनी इज पेड, आपने इसके कॉन्टेक्स्ट में पैसा दिया है लोगों को, तो उल्टा कर दो। तो ऑपरेटिंग के वर्किंग नोट में हम लोग लेस कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है जी, माइनस कर, सॉरी ऐड कर देंगे, क्या कर देंगे, ऐड, और एंड एंड ऑपरेटिंग के लास्ट में, लास्ट में का मतलब समझ रहे हो ना आप लोग, ऑपरेटिंग के लास्ट में मतलब जहां हम टैक्स को माइनस करते हैं पेड वाला, उसी के साथ ऑपरेटिंग के लास्ट में आप इसको लेस कर देंगे, ठीक है जी। बात समझ में आ गई, क्लियर है। सिंपल सा मैंने आपको ट्रीटमेंट दे दिया है, इसका ट्रीटमेंट बहुत ही आसान है। कुछ भी पैसा जाएगा या आएगा, अल्टीमेटली Cash Flow Statement और कुछ नहीं है, पैसा या तो आएगा या जाएगा। अगर आएगा तो ऑपरेटिंग के वर्किंग नोट में हम क्या कर देंगे, माइनस, और ऑपरेटिंग के लास्ट में हम क्या कर देंगे, ऐड। और अगर पैसा जाएगा, पे किया है, तो ऊपर ऐड करना है और लास्ट में क्या करना है, माइनस, ठीक है जी, लेस कर देंगे। गॉट इट, याद रख लेंगे। जल्दी जल्दी से एक पेन कॉपी पे इसको लिख लो। आगे बढ़ते हैं। अब जैसे इस क्वेश्चन में आता है, मैं सब कुछ पूरा, ऑब्वियसली बात है, पूरे क्वेश्चन हम लोगों ने सुबह किए हैं, अब हम लोग सिर्फ ट्रीटमेंट देख रहे हैं सब इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट का। अब जैसे provision for tax made during the year given है और पूरे क्वेश्चन में और कुछ नहीं है, तो बेटा यही पेड है और यही क्या है, मेड है, तो यही पेड है, this is paid as well as made also. और वो बैलेंस कितना दे रखा है बेटा हमको, सेवेंटी फाइव थाउजेंड। अब पंद्रह सौ रुपये क्या क्या रखा है हमारा, रिफंड ऑफ टैक्स है। तो अब अगर आप बात करो पंद्रह सौ रिफंड ऑफ टैक्स है अगर हमारा, तो जो हमारा टैक्स पेड हो जाएगा, समझना, तो पचहत्तर हजार में से पंद्रह सौ माइनस कर देंगे, और जो हमारा टैक्स मेड हो जाएगा वो भी पचहत्तर हजार में से पंद्रह सौ क्या कर देंगे हम लोग, माइनस। तो सेवन थ्री फाइव डबल जीरो और सेवन थ्री फाइव डबल जीरो ये आ जाएगा। गॉट इट। अच्छा जी, फिर आपने क्या हुआ है, ये दो हमारे एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम है, loss of inventory due to fire, नुकसान हो गया, पैसा चला गया आपका, और insurance claim received during the year for above loss, ठीक है जी। तो देखो, एक से हमारा नुकसान है, पैसा जा रहा है, और एक से पैसा आ रहा है, समझ गए। ट्रीटमेंट अभी मैंने बताया, एक से पैसा जिससे आ रहा है, आने वाले पैसे का ये ट्रीटमेंट करना है, जाने वाले पैसे का ये ट्रीटमेंट करना है। तो यानी यानी अगर हम बात की जाए, देखो अगर बात की जाए पूरा डिटेल में तो loss on inventory due to fire, ये तो पैसा गया है ना आपका, तो ये वर्किंग नोट में, स्टार्टिंग के वर्किंग नोट में क्या करेंगे हम लोग, पैसा गया है तो इसको आपको क्या करना है प्लस, और लास्ट में लास्ट में क्या करना है आपको इसको माइनस, ठीक है जी, ओके। और इससे पैसा आया है तो ये वर्किंग नोट में, एप्रोप्रिएशन वाले वर्किंग नोट में क्या करना है आपको इसको माइनस, और लास्ट में क्या करना है इसको प्लस। कहीं टीचर इसको कंबाइन कर देते हैं सीधा पचास हज़ार रुपये की एंट्री, लेकिन फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल कहता है सब कुछ दिखाओ, तो हम सब कुछ दिखाएंगे, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है जी, गॉट इट, क्लियर होगी बात, समझ में आ गई। तो ये है बेटा आ, हमारा एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स का ट्रीटमेंट, तो उसको थोड़ा ढंग से देख लेना है। ये एंट्री अगर आ गई, ऐसी बहुत सारी एंट्री होती है, अर्थक्वेक वाली एंट्री आती है, सुनामी वाली एंट्री आ सकती है, लॉस बाय फायर आ सकती है, insurance claim receive during the year आ सकती है, तो वो सारी एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम ही होती है। क्लियर है बेटा, कर लेंगे, आगे बढ़ते हैं, बहुत ही बढ़िया। अगला आता है जो भी सब, देखो भैया ये आएगी आएगी, मेरे को, मैं आपको बता रहा हूँ, अगर एडजस्टमेंट आई और ये ना आई तो कुछ भी कह देना, मैं क्या कह रहा हूँ, ये हंड्रेड परसेंट आने वाला गेम है बेटा। तो जो डेप्रीसिएशन वाली एडजस्टमेंट होती है हमारी, डेप्रीसिएशन वाली जो हमारी एडजस्टमेंट होती है, मतलब वो फिक्स्ड असेट के बारे में होती है, उसका गेन और लॉस देखा जाता है या डेप्रीसिएशन का अमाउंट देखा जाता है, ठीक है जी। अब जो गेन या लॉस होता है ये हमारा ऑपरेटिंग में आता है, डेप्रीसिएशन ही हमारा ऑपरेटिंग में आता है, जो सेल प्रोसीड होती है वो हमारी इन्वेस्टिंग में आती है, समझ रहे हो ना आप। भाई जो बेचोगे खरीदोगे वो इन्वेस्टिंग में आ गया, गेन लॉस ऑपरेटिंग में आ गया, डेप्रिसिएशन ऑपरेटिंग में आ गया। तो यहाँ बच्चे कंफ्यूज होते हैं दो बातों पर, जब डेप्रिसिएशन क्वेश्चन में गिवन होता है और वैल्यू ऑफ असेट ग्रॉस पर होती है, और जब जब वैल्यू ऑफ असेट हमको क्वेश्चन में गिवन होता है और वैल्यू ऑफ असेट हमारी नेट पर होती है, तो वो दोनों क्वेश्चन का ट्रीटमेंट मैं आपको बताया था सिंपल से। देखो यहाँ पर आपको ऊपर कोई भी असेट गिवन नहीं है, समझ लो। जब ओपनिंग और क्लोजिंग असेट गिवन नहीं होता, सुबह मैंने बताया था ओपनिंग क्लोजिंग हो, नीचे उस एडजस्टमेंट के बारे में, उस machinery plant land and building के बारे में एक छींक भी मारी होगी, एक छींक भी मारी होगी तो आपको उसका अकाउंट बनाना मैंडेटरी हो जाएगा। अब यहां पर अगर आप बात करोगे तो ऊपर आपको लिखा है प्लांट कॉस्टिंग रुपीज बीस हजार हैविंग बुक वैल्यू ऑफ चौदह हजार सोल्ड अठारह हजार ड्यूरिंग द ईयर, और ऊपर प्लांट नाम की कोई भी चीज आपको गिवन नहीं है, कहीं पर भी प्लांट नाम की चीज नहीं है, बस आपको उसका डेप्रीसिएशन गिवन है और कुछ भी गिवन नहीं है। तो हम क्या करेंगे, देखो वैसे तो हम डेप्रीसिएशन के ऊपर मेन है, लेकिन पूरा क्वेश्चन करें। बीस हजार की चीज जिसकी आज बुक वैल्यू चौदह है, आपने अठारह की बेच दी, तो सिंपल सा अगर आप वो देखो चौदह की चीज आपने अठारह के बेच दी, बुक वैल्यू थी बेटा चौदह हजार और सेल वैल्यू थी बेटा उसकी अठारह हजार, तो चार हजार रुपये का आपका क्या हो गया बेटा, गेन हो गया है।
तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ऑपरेटिंग में माइनस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑपरेटिंग में माइनस, ठीक है जी। लेकिन अगर आप डेप्रिसिएशन की बात करो तो ओपनिंग बैलेंस था बेटा तीस हजार रुपये और क्लोजिंग बैलेंस था हमारा पैंतीस हजार रुपये, और कुछ बात नहीं थी, ठीक है जी, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन। और आपने बीस हजार के ऊपर वैल्यू थी कितनी बेटा, कितनी वैल्यू कितनी थी हमारी, जल्दी जल्दी बताओ। वैल्यू हो गई हमारी चौदह, तो भैया छह हजार रुपये डेप्रिसिएशन यहाँ भी तो लगा होगा। तो वैसे तो मैं मना करता हूँ, लेकिन अगर मैंने प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन का अकाउंट बना दिया तो देखते हैं रिजल्ट क्या आएगा। वही आएगा जो मैं डायरेक्ट बता देता हूँ आपको। ओपनिंग बैलेंस दे रखा है बेटा आपको कितना, पैंतीस तीस हजार रुपये, तीस हजार is my opening balance and पैंतीस हजार इज माई क्लोजिंग बैलेंस। जब आपको कोई भी मशीनरी तोड़ोगे उसके बाद जितना भी डेप्रिसिएशन लगाओगे वो आपको निकालना पड़ेगा गुल्लक से। निकालोगे तो आपने छः हज़ार रुपये डेप्रिसिएशन निकाल लिया होगा बेटा, मशीनरी अकाउंट या प्लांट अकाउंट में आपने भेजा होगा, तो ये आ गया फोर्टी वन ही। तो हमने टोटल पूरे साल डेप्रिसिएशन लगाया कितना होगा बेटा, इलेवन थाउजेंड। कितना लगाया होगा डेप्रिसिएशन, इलेवन थाउजेंड। अब कई टीचर कहते हैं कि प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट बना लो, तो बेटा बना लेना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मेरा मानना यह है कि अगर हम इसको नहीं भी बनाएं, क्योंकि वर्किंग नोट का प्रोसेस है, नहीं भी बनाए तो भी काम हो जाएगा। कैसे, आओ बताता हूँ। तो बीस हज़ार की चीज़ चौदह हज़ार की हो गई, तो डेप्रिसिएशन कितना लग गया बेटा इसके ऊपर, छः हज़ार रुपये ये लग गया। ये तो इस जो बेची है मशीनरी वो, और इस साल जो आपने बढ़ाया वो कितना बेटा, पाँच हज़ार। तो टोटल डेप्रिसिएशन आएगा ही हमेशा कितना आएगा, ग्यारह हज़ार, अगर वैल्यू ग्रॉस पर हो। और ये वैल्यू ग्रॉस पर थी या नेट पे, मुझे कैसे पता चला, जब भी एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन या प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन का अकाउंट दिया होगा तो समझ लेना जो मशीनरी है या जो भी एसेट है वो ग्रॉस पर चल रहा है, नेट पर नहीं चल रहा है। नेट मतलब है ऑलरेडी डेप्रिसिएशन माइनस हो चुका है, यहाँ पर डेप्रिसिएशन माइनस अभी नहीं हुआ होगा, ठीक है जी। तो हम दोनों का डेप्रिसिएशन ऐड कर लेंगे। लेकिन अगर बात होगी नेट की तो हम सिर्फ करंट ईयर का डेप्रिसिएशन लेंगे, यानी सिर्फ पाँच हज़ार लेंगे। वो भी एक क्वेश्चन करा रहा हूँ। तो आपकी बात समझ में आ गई कि अगर हम एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट बनाना चाहें तो वही बन जाएगा। This is my opening balance, this is my closing balance, this is my वो डेप्रिसिएशन जो मैंने प्लांट के इस प्लांट को जो बेचा है उसके लिए मैंने लगाया था। अब जब बिक रही है तो उसको तोड़ना पड़ेगा, वो पैसा निकालना पड़ेगा, तो छह हज़ार निकाला, तो this is forty one and this is thirty. तो हमारा जो बैलेंसिंग फिगर है दिस इज डेप्रिसिएशन जो मैंने चार्ज ड्यूरिंग द ईयर होगा, तो वो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, डेप्रिसिएशन आपको पता ही है ऑपरेटिंग के अंदर क्या हो जाता है, ऐड हो जाता है। गॉट इट, ठीक है जी, कोई दिक्कत तो नहीं। तो इस तरीके से आप लोगों ने काम करना है। अब एक क्वेश्चन दिखाता हूँ, ढंग से देखना, बहुत ही इज्जतदार क्वेश्चन है ये।
यहाँ पे देखो ये वैल्यू क्या दे रखी है, नेट। ठीक है जी, इनटैंजिबल असेट नेट वैल्यू दे रखी है। अब नेट वैल्यू दे रखी है तो यानी डेप्रिसिएशन ऑलरेडी डिडक्टेड है छः साठ, आठ साठ और छः बीस। अब इसके ऊपर एडजस्टमेंट भी जरूर गिवन होगी। एडजस्टमेंट देखो क्वेश्चन बहुत बड़ा है, लेकिन मेरा फोकस अभी फिलहाल डेप्रिसिएशन के ऊपर है। कह रहे हैं ड्यूरिंग द ईयर, दिख रहा है during the year piece of machine साठ हजार रुपए की, जिसके ऊपर अब तक डेप्रिसिएशन आप लगा चुके हो। भाई जो लगा चुके हो वो लगा चुके हो, ये नेट वैल्यू है ऑलरेडी। ये क्या है, नेट वैल्यू है। साठ की चीज बीस डेप्रिसिएशन लगाने के बाद चालीस की बच गई, वो आपने बेची है कितने की, बीस की। तो चालीस की चीज अगर आप बीस की बेचोगे तो आपको बीस हजार का क्या हो गया, नुकसान हो गया। ठीक है जी। अब ये, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, डेप्रिसिएशन जो आपने लगाया इस साल वो लगाया साठ हजार रुपए। क्या लगाया है, साठ हजार। तो ऐसे केस में पहली बात तो प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट तो बनाना ही नहीं, मैडम भी नहीं बोले, क्योंकि वैल्यू किस पर चल रही है, नेट पर। तो अगर हम यहाँ पर अपना फिक्स्ड असेट अकाउंट बनाएं तो देखते हैं क्या आता है। तो जब भी मैंने कहा ऊपर ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस होगा और छींक भी मार रखी होगी तो आपको क्या बना लेना है, अपना असेट अकाउंट। तो यहां आएगा बेटा हमारा opening value to balance brought down, वो दे रखी है बेटा हमको कितनी, ओपनिंग वैल्यू इज छह लाख बीस हजार, छह लाख बीस हजार, और क्लोजिंग वैल्यू दे रखी है बाय बैलेंस सीडी, सीडी आठ लाख साठ हजार, एट लाख सिक्सटी थाउजेंड। ठीक है जी, ठीक करके लिख दूं, एट लाख सिक्सटी थाउजेंड। देखो चलो अब आपने जो बेचा है, देखो सबसे पहले तो हम यहाँ लगाएंगे डेप्रिसिएशन जो पूरे साल लगाया वो है साठ हजार रुपए, वो ये वाला है जो पूरे साल डेप्रिसिएशन आपने लगाया साठ हजार रुपए। उसके बाद अगर आप ध्यान से देखो तो बाय आपने बैंक, बाय बैंक जो आपने सेल की है, आपने सेल की है बीस हजार रुपए की। अब देखो साठ हजार रुपए की चीज जो आपने खरीदी थी, बीस हजार आपने डेप्रिसिएशन लगा दिया, अरे लगा दिया वो लग चुका है, छोड़ दो अब उसको, यहाँ थोड़ा ना दिखाएंगे हम। और ये आपने बेची थी बेटा बीस हजार रुपए की, तो ये तो आपका बीस हजार रुपए का क्या हो गया है, कहीं ना कहीं लॉस हो गया बीस हजार रुपए का। तो ये जो बीस हजार रुपए का आपका लॉस है आप यहाँ पर दिखा दोगे by profit and loss account का लॉस आ गया बेटा आपका कितना, बीस हजार रुपया। ठीक है जी। अब आप देख लो आपकी यहाँ पर क्या आ जाएगी, परचेज ड्यूरिंग द ईयर आ जाएगी, बैंक करके लिखते हैं बेटा, ब्रैकेट में आ जाएगा परचेज, वो आप इन्वेस्टिंग में दिखा दोगे। और डेप्रीसिएशन कितना आएगा आपका, मैं आपको बता चुका हूं, ये आपको ऑपरेटिंग में क्या करना है, प्लस करना है। और ये आपको, अच्छा ये तो आपको इन्वेस्टिंग में क्या करना है, प्लस करना है। और बीस हजार रुपये जो आपको लॉस हुआ है वो भी आपको ऑपरेटिंग में क्या करना है, प्लस करना है। और जो ये आएगा वो इन्वेस्टिंग में क्या करना है, माइनस करना है। गॉट इट, क्लियर है? This is the difference between net and gross value. Got it? तो ग्रॉस वैल्यू के अंदर प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट बना सकते हो या उसका फर्क और जो आपका ओरिजिनल डेप्रिसिएशन है उसका फर्क आ जाएगा, ठीक है जी। और अगर नेट होगा तो आपको प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन या एक्चुअल डेप्रिसिएशन जैसी कोई चीज़ दी नहीं हुई होगी, तो आपको सिर्फ ये देखना है कि करंट ईयर में कितना आपने चार्ज किया, और वो क्वेश्चन में मोस्ट प्रॉब्ली गिवन होता है कि आपने करंट ईयर में कितना चार्ज किया, उसी को कंसिडर करना है। ये वाला डेप्रिसिएशन जो होगा, जो ये आपने लगाया बेटा, ये लगाकर खत्म हो चुका है, छोड़ दो इसको, ये नेट पर चल रहा है, हर साल डेप्रिसिएशन कटने के बाद वैल्यू आ रही है, ठीक है जी। ये वाला हमने इसमें से माइनस इसलिए किया क्योंकि हमें लॉस निकालना है। अगर मान लो यहाँ कॉस्टिंग की जगह बुक वैल्यू दी होती तो मैं इसका भी कुछ नहीं करता, समझ रहे हो, कहानी ये है। अच्छा जी, अब यहाँ पर एक आध एडजस्टमेंट और अच्छी है, तो लगे हाथ बहती गंगा में हाथ धो लेते हैं। तो इस क्वेश्चन के अंदर देखा जाए तो ये एट परसेंट हिडन एडजस्टमेंट आपको पता ही है, बताया था, ओपनिंग पे लोगे क्लोजिंग पे लोगे, ये या तो क्वेश्चन बताएगा या वो बताएगा। जैसे यहाँ पर डिबेंचर हमने एक अक्टूबर, तो वो मंथ का इफेक्ट आप ले लोगे, ठीक है जी, वो क्लियर है हमारा, सॉर्टेड है, सुबह हमने पढ़ लिया था। इक्विटी शेयर के ऊपर जो डिविडेंड है बेटा वो कितना है, आठ परसेंट ऑन ओपनिंग बैलेंस, तो ओपनिंग बैलेंस का आठ परसेंट, इसका आठ परसेंट इक्विटी शेयर है। अब जब स्पेशलाइज बोल दिया कि इक्विटी शेयर का डिविडेंड है और क्वेश्चन में प्रेफरेंस शेयर भी, सुनना भैया, क्वेश्चन में इक्विटी शेयर भी दिया हुआ, प्रेफरेंस शेयर भी दिया हुआ है, और नीचे अगर दिया होता डिविडेंड पेड या प्रपोज डिविडेंड मेड, तो मान के चलेंगे दोनों का है। लेकिन क्वेश्चन में नीचे जैसे मैंने बोल दिया कि वो सिर्फ और सिर्फ इक्विटी का है, तो प्रेफरेंस का आपको निकालना पड़ेगा। तो यहां पर जैसे यहां पर लिखा हुआ है at the end of the year preference share were redeemed at a premium of five percent, ये बात की बात है, वो तो हमें आता है। लेकिन जो प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड निकालोगे वो किस पे निकालोगे, तीन लाख का पांच परसेंट, पंद्रह हजार रुपए, ये भी हमारा क्या होगा, डिविडेंड होगा। तो जब डिविडेंड आएगा वो इक्विटी का और प्रेफरेंस का या तो अलग अलग ट्रीट कर ले या जोड़ कर लिख दे, लेकिन प्रेफरेंस शेयर के डिविडेंड को इग्नोर नहीं करना। इग्नोर कब करना है, जब इग्नोर आपको तब करना है जब वो बोलेगा कि प्रपोज डिविडेंड, तो हम मान के चल लेंगे वो इक्विटी का भी है और प्रेफरेंस का भी है। क्लियर है, डन। बाकी तो इस चैप्टर में और कुछ, इस क्वेश्चन में और कुछ नहीं है, बाकी तो आप देख लेंगे। आगे बढ़े, चले चलो। हिडन एडजस्टमेंट देख रहे हो क्या बड़ी बड़ी फोटो लाता हूं तुम्हारे लिए। हिडन एडजस्टमेंट, हिडन एडजस्टमेंट जो छुपी हुई एडजस्टमेंट होती है, तो उनको ढूंढना कैसे है, आओ देखो। क्वेश्चन ये रहा। अब इसके अंदर एक छुपी हुई एडजस्टमेंट ये है कि अगर हम डायरेक्ट चलते रहेंगे तो कहीं ना कहीं दिक्कत आएगी। ध्यान से देखो, सबसे पहले तो हम यहाँ इन्वेस्टमेंट की बात करें, टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट है, तो ये छुपा हुआ चीज तो है ब्याज, पहली चीज तो है ब्याज, लेकिन इन्वेस्टमेंट के नीचे बहुत सारी बातें कर रखी है, तो इसका अकाउंट बनाना ही सेफ साइड रहेगा। तो इसका क्लोजिंग बैलेंस, ओपनिंग बैलेंस दिया हुआ है। आधी इन्वेस्टमेंट जो बिगिनिंग में थी, यानी ढाई लाख का जो आधा था वो आपने टेन परसेंट गेन पे बेच दिया, और इन्वेस्टमेंट का ब्याज भी आपको दे रखा है कितना बेटा, पैंतीस हजार रुपए। तो अगर हम इन्वेस्टमेंट का अकाउंट बना लें एक बारी, हम क्या बना लें, एक इन्वेस्टमेंट का अकाउंट बना लें, तो बहुत सारी चीजें सॉर्टेड हो जाएंगी। अगर कुछ नहीं कह रखा होता तो हम दस परसेंट ब्याज लगाकर साइड हो जाते, लेकिन यहाँ तो बहुत सारी चीजें हैं। तो सबसे पहले तो आ गया to balance brought down, to balance brought down कितना था बेटा, ढाई लाख, और ये आ गया पांच लाख।
By balance carried down, यह आ गया बेटा पांच लाख। इसके बाद क्या रखा है, आधी इन्वेस्टमेंट, यानी ढाई लाख का आधा one lakh twenty five thousand, one lakh twenty five thousand में आपने टेन परसेंट ब्याज यानी one two five double zero ये जोड़ दिया, पाँच सौ सात सौ वन थ्री सेवन, कितने की बेच दी, one three seven five double zero. तो देखेंगे यहाँ आ गया by bank sale one three seven five double zero और to profit and loss account, profit कितना हो गया बेटा आपको बारह हजार पाँच सौ गेन हो गया। ठीक है जी। इसके बाद और तो कुछ नहीं है, लेकिन अगर आप ढंग से देखोगे तो आपको क्या मिलने वाली है, परचेज, टू बैंक परचेज आ जाएगी। और परचेज कैसे आ जाएगी, ढंग से देख लेते हैं। ढाई लाख तो ये पूरे के पूरे खत्म हो गए, <coughs> ढाई लाख में जोड़ दो one lakh twenty five thousand, तो ये आ जाएगा three lakh seventy five thousand की आपकी क्या आ गई, परचेज आ गई। ये आ गया थ्री लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। ठीक है जी, ये आ गई परचेज। अब सबको पता है ये कहाँ कहाँ जाएगा कौन सा सामान। लेकिन अगर हम इंटरेस्ट की बात की जाए, अब हमारी इंटरेस्ट की बात की जाए तो वो बड़ी क्रूशल है। अब देखो छुपी बात क्या है कि वो कह रहा है इंटरेस्ट हमको कितना रिसीव हुआ है, पैंतीस हजार। ध्यान से देखना, इसी के लिए क्वेश्चन लेकर आया हूँ। पैंतीस हजार रुपये आपको ब्याज मिला है। देखो ढाई लाख की चीज बड़े ध्यान से देखना, ढाई लाख में से आपने वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तो पहले बेच दिया, तो बची कितनी थी, एक lakh twenty five at the beginning of the year. फिर आपने खरीदी कितनी थी बेटा पूरे साल, अब देखो पूरे साल आपने थ्री लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड की और खरीदी, और जो कि पूरे साल आपने कितनी मेंटेन करके चली होगी बेटा, पांच लाख रुपए। भाई आपने तो स्टार्टिंग में ही बेच दी ना, बीच में तो नहीं बेची, स्टार्टिंग में बेच दी। पूरे साल आपके पास आपके पास ढाई में से आधी बेच दी वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है जी, वन ट्वेंटी फाइव वो, और थ्री लाख सेवेंटी फाइव आपने और खरीदी है, ये खरीदी है ना आपने, और खरीदी है, वन लाख ट्वेंटी फाइव पहले की बची हुई थी। तो टोटल पांच लाख रुपए की चीज थी जिसके ऊपर आपको दस परसेंट ब्याज मिलना चाहिए था, पूरा दस परसेंट ब्याज मिलना चाहिए था। तो जो इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट होगा ये हिडन है। अब देखो वो आपको मिलना चाहिए था बच्चों पांच लाख रुपए का पूरा का पूरा दस परसेंट, जो कि था पचास हजार, और माइनस आपको रिसीव कितना हो चुका है ऑलरेडी, कितना रिसीव हो चुका है वो है अभी आपने बताया पैंतीस हजार रुपए। तो जो ये पंद्रह हजार रुपए है ये क्या है, एक्रूड है। ये क्या है, एक्रूड है। ठीक है जी। तो ये हमारा एक्रूड इंटरेस्ट करके भी काम आएगा। और एक्रूड इंटरेस्ट देखो ये तो Cash Flow Statement है, कहीं जाएगा नहीं, लेकिन जो एक्रूड इंटरेस्ट है ये हमारा करंट असेट बन जाएगा, वहां पर हम ट्रीट करेंगे। लेकिन हाँ, अगर ये पंद्रह हजार आपने करंट असेट जैसा ट्रीट नहीं किया तो दिक्कत हो जाएगी। इंक्रीज इन करंट असेट है पंद्रह हजार रुपये। हाँ, लेकिन जब आप interest on investment receive during the year देखोगे तो पैंतीस हजार रहेगी, क्योंकि आप Cash Flow Statement बना रहे हो। आप क्या बना रहे हो, Cash Flow Statement. यहाँ पर एक्रूअल का कोई भी जगह नहीं है, एक्रूअल चीजें नहीं आएंगी, लेकिन जो पंद्रह हजार रुपये का बकाया बच गया है वो उसको आप करंट असेट ट्रीट करके ही काम करोगे। बात समझ में आ गई, क्लियर है, मैच होगा आंसर। तो इसके अंदर और तो कुछ नहीं है। हाँ, फिक्स्ड असेट का ओपनिंग क्लोजिंग है और डेप्रिसिएशन दे रखा है आपको। अब जब ये क्या है, डिविडेंड रिसीव्ड ऑन इन्वेस्टमेंट्स और इंटरेस्ट, अच्छा ये तो डिविडेंड अलग से मिला है, ये आपको डिविडेंड मिला है, ये ब्याज नहीं है, ठीक है, डिविडेंड अलग से मिला है तो वो इनकम ही ट्रीट होगी आपकी। लेकिन डेप्रिसिएशन आपको दे रखा है एक लाख, वो तो आपको पता ही है, फिक्स्ड असेट अकाउंट बनाएंगे। देखो डेप्रिसिएशन ये भी वैल्यू किस पे दे रखी है बेटा, नेट पर। नेट पर क्यों दे रखी है, क्योंकि यहाँ पर प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन या एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट नहीं है। क्लियर, तो ये तो सिंपल सा ही आप कर लेंगे। चलिए अगली हिडन एडजस्टमेंट जो कि बहुत सारी है, जिसके बारे में कुछ बात कर चुका हूं। इंटेरियम डिविडेंड हमको आता है, देखो परसेंटेज ही परसेंटेज है, हाँ या ना, ये रहा एक परसेंटेज, ये रहा एक परसेंटेज। तो पहले बात करते हैं प्रेफरेंस शेयर की, क्या प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड हमको लेना है, देखते हैं। Dividend on preference share was paid लिखा हुआ है और यहाँ इंटेरियम डिविडेंड लिखा हुआ है किसके ऊपर बेटा, इक्विटी। तो जब भी मैंने कहा कि जो आपने इंटेरियम डिविडेंड दिया वो सिर्फ इक्विटी वालों को दिया, तो आपको ये लाइन लिखी हो या ना लिखी हो, मेंशन्ड और नॉट मेंशन्ड, आपने प्रेफरेंस शेयर के ऊपर डिविडेंड देना है। अब वो किस पे देंगे, पांच पे देंगे, तीन पे देंगे, ये अगली एडजस्टमेंट बता देगी। प्रेफरेंस शेयर को आपने रिडीम किया है इकतीस मार्च 2020 को, अब किया है, यानी पूरे साल आपने पांच लाख इस्तेमाल किए हैं, तो पांच लाख का बारह परसेंट यानी साठ हजार रुपए आप क्या दोगे, प्रेफरेंस डिविडेंड दोगे। और डिविडेंड सबको पता है ऑपरेटिंग के वर्किंग नोट में ऐड हो जाएगा, फाइनेंसिंग में से माइनस हो जाएगा, ठीक है जी। इंटेरियम भी होगा और ये भी होगा, दोनों अलग अलग हो जाएंगे। क्लियर है? अच्छा जी, बस ठीक है, फिर तो कोई दिक्कत है ही नहीं, सारा काम हमारा हो चुका है। चलते हैं आगे। तो ये बात मैं पहले बता चुका हूँ, इक्विटी होगा तो प्रेफरेंस भी आपने कंसिडर करना है। अगर बोलता है इंटेरियम डिविडेंड दे दिया या प्रपोज डिविडेंड दे दिया, तो आपको सिंपल सा मामला ये है कि आपने प्रेफरेंस का भी दे दिया और इक्विटी का भी, तो आपको कुछ नहीं करना परसेंटेज का, ठीक है जी। चलो अब ये भी एक इन्वेस्टमेंट के ऊपर एक हिडन एडजस्टमेंट है, बढ़िया सी है। Investment beginning of the period चौंतीस हजार थे, एंड में थे ये। तो एक बना लेते हैं बेटा, आपका इन्वेस्टमेंट अकाउंट बना लेते हैं, क्योंकि इन्वेस्टमेंट का ओपनिंग क्लोजिंग और नीचे छींक मार रखी है, तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट होना चाहिए। तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट बना लेते हैं, फटाफट से बनाएंगे, देर नहीं लगाएंगे, ढंग से सजा लोगे। इसका opening balance to balance BD कितना आ गया बेटा, चौंतीस हजार, और क्लोजिंग बैलेंस आ गया हमारा कितना, अट्ठाईस हजार, ठीक है जी। अब क्या कह रहा है वो पढ़ेंगे। During the year company sold forty percent of the investment held in the beginning of the year. तो थर्टी फोर थाउजेंड का फोर्टी परसेंट निकाल लो, थर्टी फोर थाउजेंड का फोर्टी परसेंट निकाल लेंगे। एक दो एक दो, थर्टी फोर फोर ज़ा सिक्सटी एट, सिक्सटी एट टू ज़ा कितना हो गया, सोलह one, one three six double zero, इतने की चीज़ आपने बेच दी, ठीक है जी। और कितने बेची, एट अ प्रॉफिट ऑफ 84, तो यहाँ पर 84,000 और जोड़ लेंगे बेटा। ये तो कॉस्ट वैल्यू थी और ये प्रॉफिट था, तो जीरो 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 और ये आ गया हमारा ये, तो बाईस हज़ार रुपये की बेच दी। तो यहाँ आ गया बाय बैंक बाईस हज़ार और यहाँ आ गया to profit to P and L कितना बेटा एट्टी फोर हंड्रेड, इतना ठीक है। कैश फ्रॉम इन्वेस्टिंग, बस भैया तो पता चल जाएगा कि आपको क्या करना है। देखो मैं ये क्वेश्चन लाया हूँ, इन्वेस्टमेंट अकाउंट बनाना आना चाहिए जैसे फिक्स्ड एसेट अकाउंट बनाते हैं। तो ये बाईस हजार अट्ठाईस हजार कितना हो गया, पचास, पचास में से माइनस कर दोगे यहाँ पर आ जाएगी टू बैंक परचेज जो आपने खरीदी है। Got it, no rocket science, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। हाँ, अगर यहाँ पर हमारे को परसेंटेज भी दी होती तो हम इन्वेस्टमेंट के ऊपर ब्याज भी कैलकुलेट कर लेते। क्लियर, डन है, आगे बढ़े। ओह, बोनस शेयर्स। बोनस शेयर्स एक ऐसी छुपी हुई एडजस्टमेंट होती है, एक इतनी अंडर एडेड एक एडजस्टमेंट होती है जो बच्चा बड़ा इग्नोर करता है और उसका गलत ट्रीटमेंट कराता है। जैसे फॉर एग्जांपल ये क्वेश्चन देखो, जब आप अपनी फाइनेंसिंग एक्टिविटी कर रहे होते हैं तो हम लोग यहाँ ये देखते हैं कि 10 लाख रुपए की चीज कितने की होगी, 15। तो हमारा इशू ऑफ शेयर हम ले लेते हैं कितना बेटा, 5 लाख रुपए। इशू ऑफ शेयर आप ले लेते हो 5 लाख रुपीज, ठीक है। अब जबकि अगर हम ध्यान से देखें ये एडजस्टमेंट को क्या क्या रखा है, टू रेशियो वन। आपने अपना बोनस शेयर दिया है, बोनस शेयर यानी टू रेशियो वन, जिसके पास दो शेयर थे उसको एक मिलेगा। तो जिसके पास 10 लाख शेयर्स थे उसको 2 से डिवाइड करोगे उसको 5 लाख मिलेंगे। तो 5 लाख के 5 लाख रुपए के जो बोनस शेयर हैं वो आपने बोनस इशू किया है, यानी इसके लिए नो फ्लो ऑफ कैश लगा होगा, कोई भी पैसा आपके पास नहीं आया होगा। तो आप इस केस के अंदर फाइनेंसिंग एक्टिविटी का, इस केस के अंदर फाइनेंसिंग एक्टिविटी में 5 लाख रुपए ट्रीट नहीं करोगे, ये ध्यान रखना। आप एक नोट लिख सकते हो, एक नोट लिख सकते हो लास्ट में क्या, significant, significant non cash transaction, significant non cash transaction, उसके अंदर लिख देना 5 lakh rupees, 5 lakh issue of bonus share, issue of bonus share. Significant non cash transaction का मतलब समझते हो, important non cash transaction, important non cash transaction, ठीक है जी। तो ये हमारे Cash Flow Statement में कहीं नहीं आएगी। ये जो 5 लाख रुपए बड़े हैं इट्स टोटली because of bonus share, क्योंकि आपने 10 लाख शेयर होल्डर पहले थे, 10 लाख रुपए के शेयर होल्डर थे, हर एक को आधा, मतलब जिसके पास दो थे उसको एक देना है, तो 10 लाख थे तो 5 लाख रुपए के और देने पड़ेंगे, तो ये 5 लाख। हाँ, अगर मान लो ये 18 होता तो 5 के तो बोनस हो गए, 3 लाख रुपए फाइनेंसिंग एक्टिविटी में आ जाता। क्लियर है? क्लियर? इतना थोड़ा सोच कर चलना पड़ेगा। आगे बढ़ेंगे, बाकी सब ओके रिपोर्ट। अगला क्या कह रहा है देखते हैं भैया। इसके अंदर तो अभी खैर हमको ये 12% डिबेंचर नजर आया है और ये एडजस्टमेंट बहुत सारी हैं, आओ देख लेते हैं। डेप्रिसिएशन वाली देखनी है, डिविडेंड वाली देखनी है, तो देख लो भाई, सारी देख लो, 2 मिनट लगेंगे। During the year machinery costing 20,000, accumulated depreciation 15,000, तो 5,000 हो गई, सोल्ड फॉर 12, 7,000 का मुनाफा हो गया। तो अब डेप्रिसिएशन की बात करोगे तो 15,000 ये हो गया और 10,000 ये हो गया, तो 15 प्लस 10 हमारा ऑपरेटिंग में कितना चला जाएगा, 25,000। तो ये मैं बता रहा था, ये ओरल काम भी किया जा सकता है। ठीक है जी, 15,000 वहां चला गया। और अगर आप देखो तो 5,000 की चीज 12 में बेच दी, ये 12,000 तो हमारा इन्वेस्टिंग में आ जाएगा, इन्वेस्टिंग में प्लस हो जाएगा। और जो 7,000 रुपये है वो जो हमारा लॉस हुआ है 7,000 रुपये का, 7,000 का लॉस हुआ है, नहीं नहीं नहीं, 7,000 रुपये का गेन हुआ है, जो गेन हुआ है वो हमारा ऑपरेटिंग में क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। Got it? During the year non current investment sold at a profit of 20% which is transfer to capital. अब ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व कर भी दो, हमें क्या लेना देना, हमें इन्वेस्टमेंट का अकाउंट बना लेते हैं। अगर देखो इन्वेस्टमेंट की चीज दी हुई है तो मैं तो ये कहूंगा कि आप इन्वेस्टमेंट का अकाउंट बना ही लो। ओपनिंग है, क्लोजिंग है, क्या कह रहा है, कितनी इन्वेस्टमेंट बेच दी आपने, कुछ इन्वेस्टमेंट जो बेची है वो 20% की बेची है, तो इसमें अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं है। क्यों, मैं बताता हूँ, क्योंकि मैंने सोचा कि पीछे अमाउंट दिया हुआ, अमाउंट नहीं दिया हुआ। वो कह रहे जितनी भी कम हुई है वो आपने प्रॉफिट में बेची है, तो 10,000 की जो बेची है वो विद अ प्रॉफिट बेची है, यानी वो 12,000 रुपए की बेची है। तो सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट जो रहा होगा वो रहा होगा 10,000 रुपए प्लस 20% यानी 12,000 रुपए, ये आ जाएगा हमारा इन्वेस्टिंग में प्लस। और ये जो 2,000 रुपये हमारा प्रॉफिट है वो हमारा कहाँ चला जाएगा, ऑपरेटिंग में माइनस। बात समझ में आ गई, क्लियर है। चलो, डिबेंचर वर रिडीम्ड ऑन 1 अप्रैल 2019। अब 1 अप्रैल 2019 को डिबेंचर रिडीम हुए हैं, 1 अप्रैल 2019 यानी स्टार्टिंग में रिडीम हो गए थे, तो हम ब्याज जो लगाएंगे 12% इस पे कैलकुलेट होगा, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर ओपनिंग पर। कुछ नहीं कह रखा होता, अरे मक्खी बड़ी तंग कर रही है, कुछ नहीं दिया होता तो हम लोगों को पता है कि हमारी चॉइस होती है कि 1 लाख के ले लेंगे या 80,000 के ले लेंगे। गॉट इट? चलें आगे, चलो फटाफट से। टैक्स ऑफ 12,000 paid during the year, okay, interim dividend ये हो गया। अब यहां पर हम देखेंगे जो मेरे लिए सबसे बढ़िया एडजस्टमेंट है वो है सिक्स्थ एडजस्टमेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। देखते हैं क्या करना है क्या नहीं करना। Board has proposed board had proposed final dividend for the previous year.
ठीक है जी, मतलब पिछले साल का जो ब्याज था वो जो वो आप डिविडेंड प्रपोज करते हो ना, propose dividend made during the year, लेकिन अभी वो शेयर होल्डर ने डिक्लेयर नहीं किया, यानी अप्रूव नहीं किया। तो as per SEBI guidelines and changes in company act 2013-14, जब तक डिविडेंड आप डिक्लेयर तो कर दो, अप्रूव नहीं होगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का कोरम यानी मिनिमम 60% लोग उसको अप्रूव नहीं कर देंगे, तब तक वो माननीय नहीं है, यानी तब तक वो propose dividend made during the year बनेगा नहीं। तो आप मान के चलो कि आपको इस एडजस्टमेंट का कुछ नहीं करना, आपका propose dividend made during the year question में है ही नहीं, तो प्रपोज डिविडेंड का इस क्वेश्चन में कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो अभी तक अप्रूव नहीं किया गया। सबसे इंपॉर्टेंट छुपी एडजस्टमेंट जिसके अंदर थोड़ी सी B.st लगती है। ठीक है जी, बात समझ आ गई, क्लियर है? आगे बढ़े, आगे शायद कुछ है नहीं, बिल्कुल खत्म हो गया है हमारा काम आज का। बिल्कुल सारी एडजस्टमेंट हम लोगों ने ढंग से पढ़ ली है। एक छोटी सी एडजस्टमेंट तुम्हारे भाई को याद आ रही है कि अगर हमारे इशू ऑफ शेयर्स हैं, ढंग से देखना, जैसे यहां पर तो मान लो एसपीआर भी दिया होता, मान लेते हैं, मान लो भैया मानने में क्या जा रहा है, ये ओहो एक सेकेंड, मान लो कि ये है हमारा एसपीआर, ठीक है जी, और पीछे बात करें ये हमारा शेयर कैपिटल, ठीक है जी, ये 3 लाख से कितना हो गया बेटा, 3.5 लाख, तो इशू ऑफ शेयर कितना होगा, इशू ऑफ शेयर कितना होगा, 50 ये और 2000 ये बढ़ा, तो इशू ऑफ शेयर जो होगा बेटा मैं आपको बता दूं, इशू ऑफ शेयर्स होगा हमारा 3,52,000 रुपया। शेयर जब बेच रहे हो तो देख लो एसपीआर का अकाउंट के अंदर कोई इंक्रीमेंट तो नहीं है, अगर वो इंक्रीमेंट है तो समझ लेना शेयर आपने प्रीमियम पे बेचे थे, ठीक है जी। एक और एडजस्टमेंट याद आ रही है, वो है गुडविल वाली। जो गुडविल होती है अगर उसकी वैल्यू बढ़ती है, अगर गुडविल की वैल्यू बढ़ेगी तो आपने उसको इन्वेस्टिंग एक्टिविटी ट्रीट करना है, यानी परचेज ड्यूरिंग द ईयर, और अगर उसकी वैल्यू कम हो रही है यानी अमोर्टाइज हो गई, राइट ऑफ हो गई, कोई भी इंटेंजिबल एसेट की वैल्यू कम होगी तो उसको अमोर्टाइज माना जाएगा, तो वो आप उसको ऑपरेटिंग एक्टिविटी में ऐड कर दोगे। Got it? मेरे हिसाब से Cash Flow Statement बहुत खूबसूरती के साथ खत्म कर दिया गया है, आपने इसको पूरा ढंग से पढ़ लेना है। और परसों हमारा पेपर है बेटा, तो जो ये Cash Flow Statement है ये भी पूरा खत्म हो गया, पूरा चैप्टर क्या हमारी पूरी किताब खत्म हो गई है, ठीक है जी। हम लोगों ने इतने दिनों में 18, 19, 20 और आज 21 पूरा का पूरा हम लोगों ने अपनी किताब पूरी खत्म कर ली है, चाहे वो पार्ट 1 हो, चाहे वो पार्ट 2 हो, चाहे वो पार्ट ये सी हो, ठीक है जी। अब सब बच्चे बोलेंगे सर यहाँ पर आप कंपैरेटिव और कॉमन साइज का तो लेकर नहीं आए आज।
बेटा उसकी जरूरत नहीं है, क्योंकि उसके क्वेश्चन इतने ढीले क्वेश्चन होते हैं, सिर्फ टेपा और परसेंटेज निकाला और काम हो गया, कोई क्रूशियल क्वेश्चन उसका एज सच होता नहीं है। ठीक है जी। कल हम लोग, आपको पता ही है, कल मॉर्निंग में लाइव मिलेंगे, सैम्पल पेपर सॉल्विंग करेंगे, बहुत ढंग से करेंगे, ये बताएंगे कि उन बत्तीस शीटों में सैम्पल पेपर कैसे सॉल्व किया जाए और टाइम मैनेजमेंट कैसे हो। और फिर कल शाम को मैं फिर छः बजे आपके साथ लाइव मिलूंगा और वहां पर मैं आपको बताऊंगा टिप्स एंड ट्रिक्स, कुछ मजा करेंगे, कुछ मस्ती मजाक करेंगे। ठीक है जी। तो कल सुबह लाइव आना ना भूलें। ठीक है जी। और आज का आपका मुख्य काम क्या है बेटा, सारी की सारी सीएफएस की एडजस्टमेंट को एक बारी, क्वेश्चन मत करो, क्वेश्चन एक दो कर लो ठीक है, पूरी टीएस गरेवाल उठा लो, सारी एडजस्टमेंट एक बारी पढ़ लो, वरना इतनी तो पढ़ ही लो जो मैं मेहनत करके तुम्हारे लिए लेकर आया हूं, इतनी एडजस्टमेंट पढ़ लो, उनके ट्रीटमेंट समझ लो। Accounts में कभी भी कोई क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं होता, छोटी छोटी, अब मैं कह रहा हूं पूरा क्वेश्चन बदल दो, ये ये एडजस्टमेंट किसी में भी डाल दो तो क्या ही फर्क पड़ेगा उस क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, उसकी एडजस्टमेंट इंपॉर्टेंट है। गॉट इट, क्लियर है? तो हम लोग मिलेंगे कल सुबह, मिलते हैं विद सैम्पल पेपर। तब तक के लिए बाय बाय।